तीन हिस्सों में इसके अध्ययन को बांटते हैं, इस अध्याय के पृष्ठभूमि के अध्ययन को। पहला भौगोलिक पृष्ठभूमि, दूसरा सामाजिक पृष्ठभूमि और तीसरा है राजनीतिक पृष्ठभूमि। भौगोलिक, सामाजिक और राजनीतिक। अभी तक मैंने बहुत कुछ बातें की, लेकिन आपको उस क्षेत्र से नक्शे में वाकिफ नहीं कराया जिस क्षेत्र का हम अध्ययन करने जा रहे हैं। उसूल तो कहता है कि क्षेत्र के बारे में सबसे पहले बताया जाए, लेकिन इसलिए यहाँ पर नहीं बताया जा रहा है या अब बताया जा रहा है कि पहले हम थोड़ा सा इसको समझ लें कि हम किस काल की बात कर रहे हैं, किस तरह के लोगों की बात कर रहे हैं और अब ये काल और लोग किस क्षेत्र के हैं इस पर आते हैं। तो चलिए अब हम चलें भौगोलिक पृष्ठभूमि की ओर। उसके बाद दूसरा है सामाजिक पृष्ठभूमि और तीसरा राजनीतिक पृष्ठभूमि। ये नक्शा देखें आप, इस नक्शे में भारत दिखाई दे रहा है आपको स्पष्ट, और उसके ऊपर चीन, विशाल क्षेत्र, चीन का विशाल क्षेत्र। चीन के ऊपर मंगोलिया है, जिस क्षेत्र को लेकर इस अध्याय का कथानक है। मंगोलिया, मंगोलिया के नक्शे को आप देखेंगे तो वर्तमान नक्शे में चीन उसके दक्षिण में है, रूस उसके उत्तर में है और पूर्व में भी चीन और रूस हैं और पश्चिम में दूसरे क्षेत्र आ जाते हैं। वहीं कहीं पर बहुत ठंडा क्षेत्र होगा, कहीं पे नदियाँ होंगी, कहीं पहाड़ हैं और कहीं समतल ग्रास है। इस नक्शे को समझने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं कि मंगोलिया का भौगोलिक विभाजन किस तरीके से हुआ है, क्योंकि वहाँ की भौगोलिक परिस्थिति वहाँ के समाज के व्यवहार को, समाज जीवन शैली को प्रभावित करता है ना। तो आखिर किस ढंग की भौगोलिक स्थिति थी, ये जानने के बाद कि रूस और चीन जैसे विशालकाय देशों से घिरा हुआ क्षेत्र मंगोलिया है, अब हम जानें मंगोलिया खुद भौगोलिक दृष्टि से कितना विभाजित है।
नक्शे में आप जैसे देख रहे हैं मंगोलिया। मंगोलिया का जो उत्तरी क्षेत्र है, उत्तरी क्षेत्र में एक नदी है, जिसका नाम ओनोन नदी। क्या? ओनोन नदी। ये मंगोलिया के उत्तर में है, नदी। ऐसे ही उत्तर पूर्व की ओर देखें, वही रूस से सटे हुए क्षेत्र में तो एक और नदी है, सलोंग नदी। सो उत्तर और उत्तर पूर्व नदियों का क्षेत्र है, ओनोन नदी और सलोन नदी। हम उत्तर पश्चिम की ओर आए तो देखते हैं कि वहाँ पर पहाड़ियाँ हैं, पर्वतीय इलाका है, पहाड़ियों से भरा हुआ इलाका है। और वो भी कैसी पहाड़ियाँ? बर्फीली पहाड़ियाँ। बर्फीली पहाड़ियों से आच्छादित उत्तर पश्चिम का इलाका। तो उत्तर हो गया, उत्तर पूर्व हो गया, उत्तर पश्चिम हो गया। अब यदि हम पूरे पूर्व की ओर आए तो वहाँ पर भी बर्फीली पहाड़ियाँ हैं, वहाँ पर भी बर्फीली पहाड़ियाँ हैं। बचा दक्षिण। अच्छा, ये जो बर्फीली पहाड़ियाँ हैं पूर्व की ओर की, इनकी खासियत यह है कि इनका पानी लगातार पिघलता है और पूरी तरह झरने के रूप में काम करता। बहुत सारे झरने निकले हुए हैं। सो उत्तर, उत्तर पूर्व और पूर्व, इन इलाकों में पानी की कोई कमी नहीं, पानी बहुतायत है और परिणाम स्वरूप आप मान सकते हैं कि इन क्षेत्रों में वन होगा, हरे भरे क्षेत्र होंगे आदि आदि। खेती भी हो सकती है या होती रही होगी, इसको हम आगे समझेंगे। पर पानी की बहुतायत इस इन क्षेत्रों में है, पानी की कोई कमी नहीं। पश्चिम में पहाड़ियाँ हैं, बर्फीली पहाड़ियाँ हैं। बची दक्षिण का क्षेत्र, यानी चीन से लगा हुआ क्षेत्र। ये क्षेत्र में मंगोलिया जो चीन से सटा हुआ है, तो वहाँ पे गोबी का मरुस्थल है। गोबी बहुत विशाल मरुस्थल, रेगिस्तान, जिसे गोबी के रेगिस्तान के नाम से जाना जाता, ये यहाँ पाया जाता, ये यहाँ पर है। तो अब आप देखिए, भौगोलिक दृष्टि से इसमें विभिन्नता है, हरियाली भी है, अति शीत भी है, अति ग्रीष्म भी है। अब ऐसे में मंगोलिया के समाज के लोगों में भी विभिन्नता होगी, चाहे उनकी वेशभूषा हो, चाहे उनका रहन सहन हो खान पान हो, जीवन शैली हो, क्षेत्रीय आधार पर भौगोलिक क्षेत्र को प्रभावित, भौगोलिक क्षेत्र इनके जीवन को प्रभावित करते हैं, वहाँ के रहने वालों के, और इस प्रकार विभिन्नता इनके, इन लोगों में बहुत मिलती है। सब मंगोलियाई, लेकिन बहुत विभिन्नता मिलेगी। तो मंगोलिया की भौतिक स्थिति का सतही अध्ययन ही सही, लेकिन उससे आप अंदाज लगा सकते हैं विभिन्नता की। खान पान, जीवन शैली, व्यवसाय, उद्योग आदि में विभिन्नता होगी। और क्षेत्रफल की दृष्टि से भी देखें तो मंगोलिया और भारत कमोबेश एक ही दिखाई देते हैं एरिया में। तो इतनी विशालता के साथ उतनी विभिन्नता तो होगी और यही विभिन्नता उनके समाज में विभिन्नता लाई है। तो अब भौगोलिक पृष्ठभूमि के बाद हम आते हैं सामाजिक पृष्ठभूमि पर। समाज में क्या भिन्नता थी? समाज कैसा था? वहाँ के जो रहवासी थे, उनमें सब में कुछ कॉमन चीज़ें तो थी, अस्पष्टता थी भाषा में, आवाज़ में ज़्यादा और भीड़ की आवाज़ ज़्यादा लगती थी, कायर प्रवृत्ति के थे सामान्यतया, अहिंसात्मक थे और आदि आदि, जो मैंने विशेषताएँ पहले आपको बताई। अब समाज का अध्ययन करते समय हमने जैसे स्रोतों के अध्ययन को दो भागों में बांटा, ऐसे सामाजिक परिप्रेक्ष्य को भी, सामाजिक पृष्ठभूमि को भी हम दो भागों में बांटें। इससे पहले हम ये याद रखें कि जो भौगोलिक क्षेत्र का विवरण मैंने आपको बताया है, दो नदियाँ और दोनों तरफ़ बर्फ़ के पहाड़ और झरने और दक्षिण में मरुस्थल, मरुभूमि। तो जो उत्तरी क्षेत्र है, उत्तर पूर्वी, उत्तरी और उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, इस क्षेत्र में हरियाली होने के कारण वनाच्छादित है और घास है, हरी भरी है। इसलिए भूगोल के विद्यार्थी होने के नाते आप समझ जाएँगे कि ऐसे क्षेत्र को भूगोल के नज़रिए से कहा जाता है स्टेपी घास क्षेत्र, मध्य स्टेपी घास क्षेत्र। पूर्ण रूप से स्टेपी ग्रास नहीं था, तो मध्य स्टेपी ग्रास एरिया, मध्य स्टेपी घास क्षेत्र, अर्थात घास यहाँ बहुत है, वन है। अब दिमाग में आप इसको रखें कि ग्रास वहाँ बहुत पाई जाती है, घास है, और मध्य स्टेपीज क्षेत्र है, उसको ध्यान में रखते हुए अब हम समझने की कोशिश करें वहाँ के समाज को। और जैसा मैंने बताया, समाज को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, पशुपालक वर्ग। क्या वर्ग? पशुपालक। और दूसरा, शिकारी संग्राहक वर्ग। अर्थात समाज का एक तबका ऑक्यूपेशन की नज़र से, व्यवसाय की दृष्टि से पशुपालन में था तो समाज का दूसरा तबका बचा हुआ शिकारी वर्ग में आता था। इस प्रकार समाज दो भागों में बटा था, ऑक्यूपेशन आर्थिक दृष्टि से, एक पशुपालक वर्ग और एक शिकारी संग्राहक वर्ग। ये संग्राहक शब्द क्यों आया है? इसलिए क्योंकि ये शिकारी लोग जो थे, ये शिकार करके अपने जीव, जीवन यापन करते थे। और शिकार करते समय क्या करते थे? खाल वगैरह आदि इकट्ठी करते थे, जो उनको शीत में काम आता था अपने को ठंड से बचाने के लिए, और मांस वगैरह खाते थे और साथ में मांस का संग्रहण भी करते थे शीत ऋतु के लिए, क्योंकि शीत ऋतु में जानवर नहीं दिखाई देते। उस एक्सट्रीम ठंड में जब बर्फीली चादरें बिछी होती हैं, जानवर लुप्त हो जाते हैं। तो उस समय के लिए वो भोजन संग्रहण करके रखते हैं, उस समय के लिए वे खाल इकट्ठी करके रखते हैं और खाल का व्यापार भी करते थे। वो व्यापार के संदर्भ में हम आगे खाल के बारे में पढ़ेंगे। फिलहाल ये जान लें कि चूंकि वो शीत की व्यवस्था के लिए संग्रहण करते थे मांस का, इसीलिए शिकारी संग्राहक वर्ग कहलाया और एक पशुपालक वर्ग। पशुपालक वर्ग क्यों हुआ? क्योंकि वो पशुपालन करता था, और पशुपालन इसलिए संभव था क्योंकि ग्रास थी। तो पशुपालन किया ग्रास की उपलब्धता के कारण। अब कौन से पशु का पालन करते थे, कौन से पशुओं को पालते थे? तो सबसे महत्वपूर्ण जो है वो है घोड़े। जब हम भारत के प्रारंभिक इतिहास की बात करते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता, तो आपको याद होगा कि सिंधु घाटी की सभ्यता में जहां सब जानवर पाए गए, वहां घोड़ा एक भी नहीं मिला। यानी सिंधु घाटी के लोग घोड़ा जानवर से पूरी तरह अनभिज्ञ थे। उल्टे यहाँ मंगोलिया में घोड़ों का पालन किया जाता था, घोड़े पाले जाते थे, उनका मुख्य व्यवसाय था, मुख्य जानवर था घोड़ा, क्योंकि घोड़े को परिवहन के रूप में उपयोग करते थे, घुमंतु प्रवृत्ति के थे, तो उनके जो जानवर थे वो ज़्यादा ऐसे थे जिनका उपयोग वो परिवहन के उपयोग में कर सके। तो उसमें आ गया आपका घोड़े और ऊंट।
ऊँट की बात करेंगे तो आप चौंकेंगे कि ऊँट कहाँ से आगे बर्फीले क्षेत्र हैं और ये क्षेत्र हैं। याद रखें, मैं केवल उत्तर, पूर्वी और पश्चिमी क्षेत्र की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे मंगोलिया की बात कर रहा हूँ। सामाजिक पृष्ठभूमि की जब बात कर रहा हूँ तो पूरे समाज की बात कर रहा हूँ, किसी एक क्षेत्र के समाज की नहीं। उस समाज में वो एरिया भी आता है, वहाँ के लोग भी आते हैं जो गोबी मरुस्थल के किनारे किनारे थे। तो मरुस्थली क्षेत्र से प्रभावित जो लोग थे, वो लोग ऊँट का पालन करते थे, ऊँट पालते थे। और इसके अलावा भेड़, बकरी, जिससे उनको ऊल मिल जाता था, दूध मिल जाता था, आदि आदि। तो इस प्रकार ये पशुपालक वर्ग मुख्य जानवर घोड़ा, ये याद रखेंगे। और पशुपालन मूलतः घुमंतु प्रवृत्ति के कारण जो उन्हें परिवहन के काम आए। ये तो हो गया पशुपालक वर्ग। दूसरा था शिकारी वर्ग, जिसे मैंने संग्राहक कहा। ये मूलतः रहते थे उन्हीं उत्तरी क्षेत्र में जहाँ वो दोनों नदियाँ हैं, ओनोन नदी और गोन नदी, और उसके बाद बर्फीली पहाड़ियों का क्षेत्र है। ये पूरा क्षेत्र वनाच्छादित था। इस वनाच्छादित क्षेत्र में वनों के अंदर ये शिकारी वर्ग के लोग रहते थे। इस क्षेत्र को हम साइबेरियाई क्षेत्र भी बोलते हैं। साइबेरियाई क्षेत्र, ये साइबेरिया का क्षेत्र कहलाता है। अत्याधिक ठंडा क्षेत्र, पूरे वर्ष भर यहाँ पे ठंड रहती, कड़कड़ाकी ठंड रहती है। यहाँ के लोग वनों में रहते थे और शिकारी प्रवृत्ति के थे, शिकार करते थे इनका। और शिकार क्यों करते थे मैंने बताया, खाल के लिए जिसका वो व्यापार भी करते थे, और मांस के लिए जिसको वो साल भर खाते थे, और ठंड के लिए पर्याप्त मांस की व्यवस्था करके रखते थे, क्योंकि ठंड के समय जानवर दिखाई नहीं देते। अब हम आते हैं राजनीतिक संगठन की ओर। ये राजनीतिक पृष्ठभूमि के मायने ये ना समझें जैसा वर्तमान में हम राजनीतिक शब्द को लेते हैं। राजनीतिक संगठन का अर्थ था कि ये लोग किस तरीके से ऑर्गेनाइज थे, किस तरीके से एक दूसरे से बंधे हुए थे। परिवार जैसा एक बंधन है ना, माँ बाप, बेटे बेटी, दादा दादी, नाना नानी, ये एक बंधन है, सामाजिक बंधन। उसी तरीके से विभिन्न परिवार कैसे एक दूसरे से जुड़े थे, तो उसके लिए यहाँ पे हम जो शब्द यूज़ कर रहे हैं वह है राजनीतिक पृष्ठभूमि, जो बाद में राजनीतिक संगठन का रूप लेता है। तो राजनीतिक पृष्ठभूमि की शुरुआत यदि हम देखें तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि आ, कई टुकड़ों में, जैसे हम कबायली टुकड़े बोल सकते हैं, वे बटे हुए थे। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग कल्चर था, संस्कृति अलग अलग जीवन शैली थी, जैसा मैंने बताया। तो उसनी अपनी जीवन शैली, भाषा, रहन सहन के आधार पे इन्हें हम मोटा मोटा छह भागों में, छह विभिन्न संगठनों में बांट सकते हैं। लेकिन याद रखें कि इन्हें संगठन नहीं बोलेंगे, इन्हें बोला जाता है परिसंघ। अब परिसंघ क्या है? परिवार, कई परिवार मिलकर एक परिसंघ बना। ये कोई फॉर्मल, कोई संस्थागत जिसमें कोई कानून नियम वगैरह ऐसा नहीं था, लेकिन एक समझ थी। कई परिवार मिलकर एक परिसंघ बनाते थे जिनकी संख्या हजारों में होगी। तो ऐसे हम छह परिसंघ का नाम यहाँ थोड़ा देख लें। वो छह परिसंघ थे सेउंगना, जो जिसमें ज़्यादातर तुर्की के से आए हुए लोग थे, 250 ईस्वी पूर्व में इसकी स्थापना होती है। 250 ईस्वी पूर्व, अर्थात करीब जिस काल की हम बात कर रहे हैं 1300 ईस्वी की, उससे करीब 1500 वर्ष पूर्व ये तुर्की से आए हुए लोगों का परिसंघ बना या उदय हुआ। दूसरा था मंगोल लोगों का ही, जुआन जुआन, करीब 400 ईस्वी में जिस ये उदित होता है। तीसरा है एफल फ्लैट, ये भी मंगोल थे 400 ईस्वी में। उसके बाद चौथा ग्रुप था तूजे, ये भी तर्किश ग्रुप। पांचवा उइकुर तर्किश ग्रुप और छठा खितान मंगोल ग्रुप। तो तीन मंगोल ग्रुप आप देखते हैं परिसंघ और तीन तुर्की से जुड़े हुए परिसंघ। और इसमें सबसे पुराना जो था वो था खितान मंगोल परिसंघ, जिसकी स्थापना लगभग 1300 से 1000 वर्ष पूर्व हो गई थी, 940 ईस्वी में। 940 ईस्वी पूर्व में, अर्थात 1300 ईस्वी जिस जिस काल का हम अध्ययन कर रहे हैं, उससे लगभग एक हज़ार वर्ष पूर्व की बात कर रहे हैं, जब हम खितान मंगोल का ज़िक्र पहली बार पाते हैं। ये जो छह परिसंघ थे, ये शुरुआत जैसा मैंने बताया परिवार, फिर उसके बाद कुछ परिवार, फिर वो कुछ परिवार जुड़ के और बड़े परिवार, और उसमें तीन गुट ऐसे बने जो टर्किश ओरिजिन के थे जिसमें ज़्यादा लोग, और तीन गुट ऐसे थे जिसमें मंगोल ओरिजिन के लोग थे। इन सभी परिसंघों में कुछ कॉमन चीज़ थी, और वो था संसाधनों की कमी। इन सब के पास कोई संसाधन नहीं थे, क्योंकि खेती बाड़ी होती नहीं थी कोई विशेष। जीवन शैली में पशुपालन और शिकार ही था। आर्थिक जो जीवन इनका था वो उसी पे केंद्रित था। और मरुभूमि और इतने ठंडे क्षेत्र में संसाधन के नाम से इनके पास कमी ही थी, खाद्यान्न की कमी ही थी, किसी तरह के उपकरण की कमी ही थी। उपकरण से तात्पर्य है लोहा या हथियार वगैरह, औज़ार। तो कुल मिला के इनका जीवन बड़ा संघर्षमय था और उसका कारण था वहाँ की भौगोलिक स्थिति, वहाँ का मौसम, पहाड़ियाँ, नदियाँ, ठंडी नदियाँ, साइबेरियाई क्षेत्र और मरुभूमि क्षेत्र। तो इन सब के कारण 1300 ईस्वी में, यानी आज से लगभग 800-900 वर्ष पूर्व, ये तबके संसाधनों, खाद्यान्नों और उपकरणों की कमी से गुजर रहे थे। आप कल्पना करते जाइए, इनके पास से कुछ भी नहीं था। अब खाद्यान्न नहीं है तो क्या होगा? चोरी चपाटी होगी, लड़ाई झगड़े होंगे, ये तो आप सोच सकते हैं। संसाधन नहीं है तो क्या होगा? उसके जुगाड़ के लिए सब तरह के साम दाम दंड भेद अपनाए जाएँगे। किसी तरह के उपकरण नहीं है तो क्या होगा? कुछ भी व्यवस्था करके संसाधन और खाद्यान्न की व्यवस्था की जाएगी। तो एक आपको इसमें हिंट मिल गया होगा कि मतलब झगड़े हुए होंगे, झगड़े होते रहे होंगे, और यही सच है। अब संसाधनों की कमी थी तो शिकारी वर्ग खालों का व्यापार करता था और व्यापार करके वो अपने संसाधनों का जुगाड़ करता था, व्यवस्था करता था।
अपने लिए जीवन यापन को थोड़ा सा बेहतर बनाने के लिए किसका व्यापार करता था? मांस का भी करता था। जो अतिरिक्त मांस उसने इकट्ठा किया होगा, अतिरिक्त खालें जो उसने इकट्ठी की होंगी, उसका व्यापार वो देता था और उसकी एवज में वो अपने लिए संसाधन कुछ इकट्ठे करता था, चाहे वो उपकरण के रूप में हो, चाहे खाद्यान्न के रूप में हो। तो इस प्रकार व्यापार शुरू होता है ज़रूरत के कारण। और ये व्यापार किन से होता था? उन छह कबीलों के बीच में नहीं, छह परिसंघों के बीच में नहीं। ये दक्षिण में जो चीन के लोग थे, उनके साथ होता था। चीन के स्थायी निवासियों के साथ होता था। ये चीन के स्थायी निवासी खालों के शौकीन थे, उसकी ज़रूरत होती थी इनको, आदि आदि। तो इस प्रकार उस समय जो व्यापार होता था, वो कोई मुद्रा के आधार पर नहीं था, बल्कि बार्टर सिस्टम था। विनिमय, सामान के बदले सामान वाला व्यापार था। और ये व्यापार क्यों हो रहा था? क्योंकि ये सब कमी थी। जीवन यापन के लिए जो मूल सामान चाहिए उसकी कमी थी, जिसने इन्हें विवश किया बाहर झांकने के लिए। और वो बाहरी लोग कौन थे जिनकी मदद से इन्होंने व्यापार अपना प्रारंभ किया? चीनी लोग थे। हम बात कर रहे हैं राजनीतिक संगठन के बिल्कुल प्रारंभिक दौर की, यानी मंगोल इतिहास के प्रारंभिक काल की बात कर रहे हैं। और इस प्रकार एक छोटे स्तर पर व्यापार होता है, शुरू होता है। तंगी के माहौल में इनका जीवन यापन होता है। सभी तरह की तंगी थी। जैसा मैंने बताया, <coughs> राजनीतिक पृष्ठभूमि से हमारा तात्पर्य मूलतः परिसंघों से है। और परिसंघ क्या है? पितृपक्षी वंश। पिता के बल पर जो वंश बनता है, परिवार, कई परिवार, उनसे जुड़े हुए परिवार, जिसका मुखिया कोई एक पिता रहा होगा प्रारंभ में, तो एक परिसंघ, ऐसे छह परिसंघ बने हैं। और वर्गों की बात की तो मैंने दो वर्ग आपको बताया, पशुपालक और संग्राहक समाज। अब ये बात तय हो गई कि संसाधनों, खाद्यान्नों और उपकरणों की कमी के कारण इन दोनों वर्ग के बीच में झगड़े, मन मुटाव तो होते रहे होंगे, बहुत होते रहे होंगे। ये पशुपालक वर्ग और शिकारी वर्ग इन्हीं छह परिसंघों में से थे, या ये छह परिसंघ इनमें से, इन दो में से किसी न किसी वर्ग से उनका ताल्लुकात था।
तो कुल मिला के ये बात हुई कि दोनों के बीच में सतत रूप से संसाधनों, खाद्यान्नों और उपकरणों की कमी के कारण झगड़े होते रहते थे। अच्छा, पशुपालक वर्ग के साथ एक समस्या और थी। शीत वर्ग के साथ जहाँ समस्या, शिकारी वर्ग के साथ जहाँ समस्या थी शीतकाल में मांस के संग्रहण की, खाल के संग्रहण की, वहीं पशुपालक वर्ग के साथ क्या समस्या थी? कई बार वर्षा नहीं हुई तो घास नहीं, सूखा पड़ जाता था, घास नष्ट हो जाती थी और ऐसी स्थिति में जानवरों पर इसका बड़ा असर पड़ता है। एक तो कहने को पशुपालक वर्ग, ये वर्ग तो पूरी तरह जानवरों पर निर्भर है। पशुपालक वर्ग, जो वर्ग पूरी तरह जानवरों पर निर्भर है, उसे सुनिश्चित करना है कि उनके जानवरों को पर्याप्त घास मिलती रहे। लेकिन मौसम जब बेमौसम हो जाए तो बारिश ना हो, पानी की कमी हो जाए तो सूखा पड़ जाता था, घास खत्म हो जाती थी, तब संघर्ष और बढ़ जाता था। और इस प्रकार पशुपालक वर्ग और शिकारी वर्ग के बीच में संघर्ष के कई कारण थे। खाद्यान्नों आदि की कमी तो थी ही, ये मौसम का जो खेल था वह भी इनके बीच के संबंधों को प्रभावित कर रहा था, दुष्प्रभावित करता था और विवश करता था आक्रमण करने के लिए, विवश करता था स्वयं की रक्षा के लिए। ये लोग अपनी रक्षा भी करते थे और साथ में आक्रमण भी करने के लिए विवश थे, और अपनी रक्षा करने के लिए उपकरण थे नहीं, आक्रमण करने के लिए उपकरण थे नहीं, पर किसी भी तरीके से साम दाम किसी भी तरीके से एक दूसरे से झगड़ा करना और किसी तरीके से अपना जीवन यापन करना, तो झगड़ा इनकी जिंदगी में था, हिंसा उनकी जिंदगी में आ गया था। और इसीलिए बर्बरता और वैसी प्रवृत्ति, भीड़ वाली आवाज की प्रवृत्ति, जिसका मैंने पूर्व में जिक्र किया है। तो अब आप समझ गए हैं राजनीतिक पृष्ठभूमि की का प्रारंभिक दौर कि कैसे दो वर्ग एक दूसरे से टकराते हैं और कैसे इनमें झगड़े की प्रवृत्ति पनपती है और हिंसात्मक रूप लेती चली जाती है, कैसे इनका संबंध चीन से होता है। और जब चीन के साथ ये लोग व्यापार करते हैं ना, तो एक समय वो भी आता है जब चीन पे भी ये लोग झगड़ा हमला करने लगते हैं, चीन से भी झगड़ा करने लगते हैं, चीन के स्थायी निवासियों से झगड़ा करने लगते हैं, क्योंकि इनकी व्यवस्था थी कि कहीं ना कहीं से संसाधन मिले, खाद्यान्न मिले और उपकरण मिले। ये व्यवस्था इनको जब तक चीनियों की ओर भी भेज देती थी और उन पर हमला कर बैठते थे। इसीलिए मंगोलियों के इन विभिन्न परिसंघों के बार बार हमले के परिणाम स्वरूप ही चीन के एक राजा ने चीन की दीवार खड़ी कर दी। आपने चुना होगा प्रसिद्ध चाइना वॉल, दुनिया की सबसे बड़ी दीवार, लंबी दीवार। उतने बीहड़ क्षेत्र में चीन की दीवार देखिए कैसी दिखती है और उसकी लंबाई चौड़ाई देखिए, आंकड़े बताएँगे आप। उस जमाने में आज से 800-900 वर्ष पूर्व जब वैज्ञानिक दृष्टि से हम उतने संपन्न नहीं थे, किस प्रकार ये सारी व्यवस्था की गई कि इतनी लंबी दीवार खींच दी जाए। और फिर इतनी लंबी दीवार खींचने की जरूरत तभी पड़ी होगी जब वास्तव में इन कबायलियों, परिसंघों के सदस्यों के सतत आक्रमण से चीनी लोग परेशान हो गए होंगे, तभी तो इतना बड़ा काम, जोखिम भरा काम किया गया। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि मंगोलियाई या ये परिसंघ के लोग कितने बर्बर थे, कितने हिंसात्मक थे कि चीन के राजा ने एक दिन विवश होकर निर्णय लिया कि एक लंबी दीवार तान दी जाए। और यही चीन की दीवार की के बनने की पृष्ठभूमि है। चीन पर सतत हमले, वो भी चीन के स्थायी निवासियों पर, इन यायावर प्रवृत्ति के लोगों द्वारा अशिक्षित घुमंतु प्रवृत्ति के लोगों के द्वारा सतत हमले ने कितना हलाकान कर दिया था, ये तो अब आप समझ गए होंगे कि उन्हें इतनी बड़ी विशाल दीवार उस जमाने में बनानी पड़ी। इतनी भीषण ठंड, गर्मी और बरसात में, इतने दूभर क्षेत्र में जो आप इस चीन की दीवार के दृश्य से देख समझ सकते हैं, उस पे ये एक, एक बहुत बड़ा काम था, लेकिन हुआ, दीवार खड़ी हुई। लेकिन जब तक ये दीवार खड़ी होती तब तक कुछ बदलाव आ गया था। जैसा मैंने कहा, संसाधनों, खाद्यान्न, उपकरण की कमी के कारण एक तरीके से व्यापार शुरू होता है। किनके साथ? चीन के स्थायी निवासियों के साथ। और वो व्यापार विनिमय, वस्तु विनिमय के रूप में था। एक सामान के बदले दूसरा सामान लेन देन करते थे, मुद्रा के रूप में नहीं था। लेकिन चूँकि इन सब की कमी थी, कमी पूरी नहीं होने पर या कमी पूरी ना होने की गुंजाइश को लेकर दोनों में तनाव रहता था, चीन के स्थायी निवासी और ये परिसंघों के सदस्यों के बीच में सतत तनाव। कई बार ये तनाव जो है वो सैनिक कार्रवाई के रूप में बदल जाती थी। धावे होते थे, लूट मार होती थी। मैंने कहा ना, साम दाम दंड भेद सभी हथकंडे अपना लिए जाते थे। और ये बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया।
एक और जहाँ इन परिसंघों, इन कबीली लोगों की प्रवृत्ति बढ़ती चली गई दिन पर दिन हमला करने की चीन के स्थायी निवासियों पर, वहीं इसका दुष्परिणाम चीनियों को भुगतना पड़ा। वे कमज़ोर होते चले गए। उनके साथ व्यापार क्या शुरू हुआ? दुर्भाग्य से उसकी परिणति किस इस रूप में हुई कि चीनी लोग कमज़ोर होते चले गए। सतत हमला, लगातार के हमले का परिणाम तो ये होगा ही, तो वे कमज़ोर हो गए। और चूँकि लगातार हमले हो रहे थे, चीनी जो लोग स्थायी निवासी थे उनको एक बहुत बड़ी दिक्कत ये हुई कि इन हमलों के कारण उनके खेत खलिहान बर्बाद होने लगे और इसकी बर्बादी का परिणाम ये कि इसने कृषि की व्यवस्था को भी चौपट कर दिया। कहाँ की कृषि व्यवस्था? चीन की। क्योंकि यदि निश्चित कृषि व्यवस्था हो, सुनियोजित कृषि व्यवस्था हो, तभी स्थायी निवासी हो सकते हैं, अदरवाइज अन्यथा निवासी स्थायी होंगे ही नहीं, वो घुमंतु प्रवृत्ति के होंगे। तो यहाँ चीनी लोग चूँकि कृषि में पारंगत थे, वे लोग पर्याप्त खेती करते थे, पर्याप्त फसल उगाते थे, इसलिए वो स्थायी बन गए थे। पर सतत हमलों ने उनके खेतों को चौपट कर दिया। किनके हमलों ने? इन मंगोलियाई लोगों के, मंगोल क्षेत्र के रहने वाले लोगों के हमले से। लगातार धावे, लूटमार, सैनिक कार्रवाई, तनाव, इसने मानसिक रूप से चीन के लोगों को तोड़ दिया था और ऊपर से खेती की व्यवस्था चरमरा गई। तो इन्हीं के सतत हमलों और धावों के परिणाम स्वरूप ही चीन की दीवार बनी। और चीन की दीवार बनाने वाले शासक का नाम भी आप अभी जान लें। जितनी लंबी दीवार उतना ही लंबा उसका नाम, चीन she Huang Ti. चीन she Huang Ti. जितनी लंबी दीवार, नाम भी काफी लंबा है। इसने इस बात का निर्णय लिया कि दीवार बनाई जाए और दीवार बनाई और काम उसने पूरा किया। और इस प्रकार उसने पूरी कोशिश की कि मंगोलियाई लोगों के लूट मार से चीनियों को बचाया जाए। उसमें काफ़ी हद तक सफल भी हुआ। लेकिन चूँकि मंगोलियाई परिसंघों के लोग लूट मार की प्रवृत्ति थी, उसके आदि थे, आक्रामक थे, बर्बर थे, असभ्य थे, अशील थे, अशिक्षित थे। उन्होंने दीवार को भी नहीं बख्शा और अपने तरीके से हमले जारी रखे। हाँ, दिक्कतें हुई, कुछ रोक आई, कुछ समय तक शांति रही, लेकिन हमले रुके नहीं। और इस दीवार को सफलतापूर्वक पार करने वाला व्यक्ति, इस विशाल दीवार विशाल दीवार की बाधाओं को लांघ कर चीन पर विजय पाने वाला व्यक्ति और कोई नहीं बल्कि चंगेज खान था। अब हम पढ़ेंगे आगे चंगेज खान के बारे में, कौन, क्या और कैसे। लेकिन चंगेज खान पर शुरू करने के पहले हम ये समझ लें कि मंगोलियाई क्षेत्र की विविधता, उनकी सामाजिक संरचना, उनके परिसंघ आदि और समाज का जो विभाजन था दो वर्गों में, वो विभाजन की कटुता दिनों दिन बढ़ती चली जाती है और तब जाकर चीन की दीवार बनाने की व्यवस्था आती है। ये जो इतिहास है, इस इतिहास की जानकारी पूरी तरीके से हमें बड़े स्पष्ट रूप से तो नहीं है, जैसा मैंने पूर्व में बताया, क्योंकि स्रोतों को समझने में कठिनाइयाँ हैं। व्यापार भी एक ऐसा माना जाता है कि इस तरह का व्यापार रहा होगा, ऐसा कंजेक्चर्स, ऐसा अंदाज कि इस तरीके की व्यापारिक परंपरा शैली रही होगी जो अंत में जाकर इस रूप में बदली, जिसमें तनाव हुआ, आक्रमण हुए, धावे हुए आदि आदि, और फिर मंगोल लोग चीन पहुंच गए। इस पर थोड़ा सा हम और आगे बात करेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं इस पूरे अध्याय के मेन कैरेक्टर पर, और वह है चंगेज खान।